हेलो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल पर देख लिया, हम आपके लिए लेकर आए आज Environment. ठीक है साथियों, Environment यानी कि पर्यावरण लेकर आए हैं। पर्यावरण संबंधित हम आपको बताते हैं कि हम आपके विज्ञान से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर लेकर आए हैं बेसिक नॉलेज के आधार पर। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करें, आपके इनमें से क्वेश्चन जरूर आएंगे। ठीक है, कल हमने आपको पढ़ाया था एटमॉस्फेयर, ठीक है, वायुमंडल पढ़ाया था हमने आपको, चार लेयर पढ़ाई थी, जीवमंडल, स्थलमंडल, वायुमंडल की। ठीक है, ऐसे चार लेयर हमने पढ़ाई थी। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Environment. ठीक है, Environment लेकर आए हैं, Environment यानी कि पर्यावरण। ठीक है साथियों, जब हम पर्यावरण की डेफिनेशन को समझते हैं, ठीक है, पर्यावरण की डेफिनेशन को समझते हैं तो इसका जब पहले हम संधि विच्छेद करेंगे, जैसे कि परि, परि प्लस आवरण, ठीक है, परि प्लस आवरण का जब संधि विच्छेद करेंगे तो परि का मतलब होता है चारों ओर, ठीक है, चारों ओर से, और आवरण यानी घिरा हुआ, चारों ओर से घिरा हुआ। ठीक है, तो इसका जो परिभाषा इसकी जो हुई वो हुई चारों ओर से घिरा हुआ वह वातावरण। ठीक है, वह वातावरण जो कि भौतिक रासायनिक क्रियाओं का वह वातावरण जो चारों ओर से हमारे घिरे हुआ हो। ठीक है, अब हम बात करते हैं पर्यावरण के प्रकार की। ठीक है साथियों, पर्यावरण के प्रकार की जब बात करते हैं हम, तो पर्यावरण के दो प्रकार होते हैं, एक तो जैविक पर्यावरण होता है और दूसरा भौतिक पर्यावरण, दो प्रकार। ठीक है, जैविक पर्यावरण और भौतिक पर्यावरण। अब हम बात करते हैं इनके भी टू टाइप्स। ठीक है, इनके बाद जैविक पर्यावरण को कहते हैं अजैव घटक। ठीक है, अजैव घटक, और भौतिक पर्यावरण के अंतर्गत आते हैं जैव घटक। अब मैं आपको बता दूं साथियों कि अजैव घटक और जैव घटक होता क्या है। ठीक है, अजैव घटक यानी कि इन जिनमें जीवन संभव नहीं है, जीवन रहित। ठीक है, जीवन रहित वैसी प्रक्रिया जो कि जीवन में जीवन रहित होते हैं। ठीक है, और जैव घटक यानी कि जीवन में जीवन संभव हो। ठीक है, जीवन यापन संभव हो। ठीक है, तो हम बात करते हैं जो अजैव घटक कौन कौन से होते हैं। सबसे पहला जो अजैव घटक होता है वो होता है मृदा, मिट्टी। मिट्टी एक अजैव घटक है। दूसरी जब बात करते हैं वायु की, तो वायु भी अजैव घटक है। ठीक है, हमें जीवन जरूर देती है ये, लेकिन स्वयं का जीवन नहीं है। ठीक है, इसके बाद जब जल की बात करें तो जल जो होता है वो भी अजैव घटक में आता है। ठीक है, नेक्स्ट जब बात करते हैं प्रकाश की, तो प्रकाश अजैव घटक है। और ताप की जब बात करें हीट की साथियों, हीट की जब बात करते हैं तो हीट भी है वो भी एक अजैव घटक है। ठीक है, अब बात करते हैं हम जैव घटक। अब जैव घटक जो होते हैं, छोटे से छोटा जीव यानी कि जहाँ से कीड़े मकोड़ों से लेकर जीव जंतु मनुष्यों से लगाकर पेड़ पौधों तक जो भी है वो सब जैव घटक में आते हैं, क्योंकि इनमें जीवन संभव होता है। ठीक है, जीवन क्या होता है, संभव होता है इनमें, इनमें जीव जीवन जो होता है वो संभव होता है। सबसे पहले बात करते हैं पौधों की, पौधों में भी जीवन संभव होता है। इसके बाद करते हैं जंतुओं की, ठीक है, और तीसरे नंबर पर मनुष्य आता है और सूक्ष्म जीव जिसमें कीड़े मकोड़े आते हैं। ठीक है, इन सब में जीवन संभव होता है। आगे बात करते हैं हम Ecology की। ठीक है साथियों, Ecology की जब बात करते हैं, Ecology होती क्या, पारिस्थितिकी। ठीक है, पारिस्थितिकी क्या होता है कि पर्यावरण या वातावरण व जीव समुदाय के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं। ठीक है, सीधी सी बात है, Ecology जब शब्द आ जाए, Ecology, ठीक है, जब बात आ जाए Ecology की, Ecology की जब बात आ जाए पारिस्थितिकी, तो हमें सीधी सी बात याद रखनी है, पारिस्थितिकी जब वर्ड आया तो हमें याद रखना पारिस्थितिकी पर्यावरण से रिलेटेड है। तो यहाँ हम ये भी कह सकते हैं कि जहाँ जिस समुदाय में पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है, जिस संबंध में पर्यावरण के संबंध में जहाँ अध्ययन किया जाता है उसे पारिस्थितिकी कहते हैं, Ecology कहते हैं, ठीक है। और डेफिनेशन आपको ये याद रहे तो ये भी बता सकते हैं आप कि पर्यावरण या वातावरण व जीव समुदाय के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं, यानी कि Ecology कहते हैं, ठीक है, Ecology कहते हैं। अब बात करते हैं हम इकोसिस्टम की, ठीक है साथियों, इकोसिस्टम की बात करते हैं, Ecology की बात हमने कर ली, अब बात करते हैं इकोसिस्टम की। इकोसिस्टम क्या होता है, ठीक है, इकोसिस्टम क्या होता है यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है। पहला जो इसका पॉइंट है साथियों, उसकी जब बात करते हैं हम, पहला पॉइंट है कि वातावरण के जैविक एवं अजैविक घटकों की अंतरक्रिया से विकसित तंत्र को पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। सीधी सी बात है ये, जैविक अजैविक घटक बोले या फिर बोले डायरेक्टली पर्यावरण बोल सकते हैं, ठीक है। तो वातावरण के अंतर्गत जैविक और अजैविक घटकों की जो अंतरक्रिया जो होती है, अंतःक्रिया जो होती है, उससे विकसित जो तंत्र बनता है उसे कहते हैं हम पारिस्थितिकी तंत्र, यानी कि इकोलॉजिकल सिस्टम, Ecology सिस्टम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जब बात करते हैं अपन दूसरे पॉइंट की ओर कि यह एक खुला तंत्र होता है। Ecology जो सिस्टम होता है वो एक खुले प्रकार का तंत्र होता है, सिस्टम होता है, जिसमें सामग्री एवं ऊर्जा का निरंतर प्रवाह होता रहता है, ठीक है। हम आपको जो Ecology सिस्टम है उसका हम डायग्राम भी आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले आप ये समझ लीजिए, ठीक है। ये एक प्रकार का खुला तंत्र होता है। Ecology सिस्टम क्या होता है साथियों कि एक प्रकार का ओपनली होता है, ठीक है, ओपनली सिस्टम होता है जिसमें सामान जो होता है, कोई भी सामान है या ऊर्जा है, उसका निरंतर आदान प्रदान होता रहता है, यानी कि प्रवाह होता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे जब बात करते हैं अपन, इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है यानी कि इकोसिस्टम जो है, इसका सर्वप्रथम जो प्रयोग है वो आर्थर टास्ले ने किया था। किसने किया था? आर्थर टास्ले ने किया था सन 1935 में। सन 1935 में किसने किया था? आर्थर टास्ले ने किया था, ठीक है, इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग, ठीक है साथियों। आगे बढ़ते हैं अपन। तो साथियों आपको कहना भूल गया मैं कि आप जल्दी से जल्दी अपनी ये Kiran Online Study जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है साथियों। अपने किरण ऑनलाइन यूट्यूब जो है इसको सब्सक्राइब कर दीजिए साथियों, सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिए, ठीक है, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हम जब भी कोई वीडियो लेकर आए सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक आए। आगे बढ़ते हैं अपन। तो साथियों अब हम आपको बता रहे हैं इकोलॉजिकल सिस्टम जो होता है उसके स्ट्रक्चर, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ इकोलॉजिकल सिस्टम, ठीक है, जो Ecology सिस्टम की, ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना, इसकी जब बात करते हैं हम, ठीक है, तो आपको मैं एक बार पुनः बता देता हूँ कि पारिस्थितिकी तंत्र होता क्या। पारिस्थितिकी तंत्र वही होता है कि जैविक और अजैविक क्रिया जो क्रियाएं होती है ना, जैविक और जैविक और अजैविक घटकों की अंतक्रिया से विकसित जो तंत्र बनता है उसको कहते हैं पारिस्थितिकी तंत्र, जिनके मध्य कोई भी सामग्री है या वस्तु है, कोई भी सामग्री, ठीक, कोई भी सामग्री है, ऊर्जा का आदान प्रदान या निर्वाह होता रहता है, ठीक है, इसे ही कहते हैं Ecology सिस्टम, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं Ecology सिस्टम की स्ट्रक्चर की, ठीक है। Ecology सिस्टम की जो स्ट्रक्चर है इसकी जब बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं Ecology जो सिस्टम होता है उसके दो अवयव होते हैं, ठीक है। Ecology सिस्टम के दो अवयव होते हैं, ठीक है, दो अवयव, दो अवयव होते हैं Ecology सिस्टम के। अब कौन से अवयव होते हैं ये आपको दिख ही रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि पहला जो अवयव होता है वो होता है अजैव अवयव, ठीक है। अजैव अवयव जो होता है वो होता है पहला। दूसरा जो अवयव होता है वो होता है जैव अवयव, ठीक है। अब मैं आपको वापस पुनः बता देता हूँ, रिपीट कर देता हूँ, ये वापस रिपीट हो रहे हैं तो आपके भी याद रहेगा, रिमेंबर रहेगा आपको, ठीक है। अजैव जो अवयव होते हैं उसमें निर्जीव प्राणी होते हैं जिनमें जीवन संभव नहीं होता है, ठीक है। और दूसरा जो होता है जैव अवयव, उसमें होते हैं सजीव, यानी कि जीवन जिसमें जीवन संभव होता है, ठीक है। बिल्कुल शॉर्ट बता रहे हैं हम आपको, बिल्कुल शॉर्टली बता रहे हैं, डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, शॉर्टली बता रहे हैं, वो भी आप डीपली समझ सकते हैं इसको, ठीक है। तो हम अजैव अवयव की जब बात करते हैं, अजैव अवयव की, तो उसमें निर्जीव प्राणी आते हैं, ठीक है। निर्जीव अब ये भी तीन टाइप के हैं, अजैव अवयव जो होते हैं उन तो तीन टाइप के हैं। पहला जो टाइप है इनका भौतिक आवरण, दूसरा पोषण और तीसरा जलवायु, ये इन पर डिपेंड है, ठीक है। जब भौतिक आवरण की हम अपन बात करते हैं जिसमें आता है मृदा, जल और, ठीक है, मृदा, जल तथा वायु, ये जो चीज़ें होती है वो भौतिक वातावरण में आती है। नेक्स्ट जब अपन बात करते हैं पोषण की, तो पोषण में कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ आते हैं, ठीक है साथियों। एक बार पुनः मैं आपको बता दूं कि अजैव जो अवयव होते हैं उसमें निर्जीव प्राणी आते हैं, यानी कि जिनमें जीवन संभव नहीं होता, उसे अजैव अवयव कहते हैं, ठीक है। इसके तीन टाइप हैं, तीन प्रकार हैं, पहला भौतिक वातावरण, दूसरा पोषण और तीसरा जलवायु, इसमें तीन आते हैं। भौतिक वातावरण में मृदा, जल और वायु आते हैं, ठीक है। पोषण की बात करें तो पोषण में कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ आते हैं। अब जब जलवायु की बात करते हैं तो जलवायु में क्या होता है कि सूर्य की जो रोशनी होती है वो, ठीक है, सूर्य की रोशनी, तापक्रम और आर्द्रता जो होती है, दाब, वो जलवायु में आती है, ठीक है। सूर्य की रोशनी, तापक्रम, आर्द्रता, ये जो होते हैं दाब में वो, वो आते हैं जलवायु में, ठीक है। अब जब बात करते हैं अपन जैव अवयव की, ठीक है, जैव अवयव की जब बात करते हैं तो जैव अवयव में क्या होता है, जिनमें जीवन या संभव होता है। इसके भी तीन टाइप हैं। सबसे पहले तो आते हैं इसमें उत्पादक आते हैं, दूसरे नंबर पर उपभोक्ता आते हैं और तीसरे नंबर पर अपघटनकारी होते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि क्या क्या चीज़ होती है। उत्पादक यानी कि पैदावार करने वाला, उत्पादक यानी कि पैदा करने वाला, ठीक है, उत्पादक यानी जिसका उत्पादन करने वाला, ठीक है, उत्पादन करने वाला। उपभोक्ता इसका उपयोग करने वाला, पहले नंबर जो है वो दूसरे नंबर पर निर्भर रहता है, डिपेंड रहता है। और जो तीसरा जो है अपघटनकारी वो दूसरे नंबर पर निर्भर रहता है, यानी कि वन टू और थ्री, ठीक है। ये जो है वो इस पर निर्भर है और ये जो है वो इस पर निर्भर है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि कैसे है कि जो उत्पादक जो होते हैं वो उत्पादन करते हैं, हरे पौधे जो हैं वो ही उत्पादन करते हैं, यानी कि हरी सब्जियां वगैरह जो कुछ भी है हरे पौधे वो उत्पादन करते हैं। उपभोक्ता में मनुष्य और जीव जंतु आते हैं, जंतु जो कि पौधों को खाते हैं, ठीक है। मनुष्य हम भी हैं, हम जो हैं वो भी हरी सब्जियों को खाते हैं, तो हम भी उपभोक्ता में ही हैं, ठीक है। उपयोग करने वाला उपभोक्ता कहलाता है, उत्पादक यानी कि उत्पादन करने वाला, ठीक है। अपघटनकारी जो उपभोक्ता जो है उसका भी आगे का जो प्रोसेस होता है वो अपघटनकारी होता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, हरे पेड़ पौधे यदि कोई खरगोश खाता है, ठीक है, हरे पेड़ पौधे जो है वो तो उत्पादक में आते हैं, उपभोक्ता इनका, उनका उपभोक्ता जो होता है वो होता है खरगोश मान लिया, ठीक है, खरगोश इनका उपभोक्ता होता है। अब खरगोश खा लिया, अब खरगोश को कौन खाएगा? अपघटनकारी यानी कि सूक्ष्म जीव आते हैं। अपघटनकारी में सूक्ष्म जीव आते हैं, जो सूक्ष्म जीव ऐसे होते हैं जो कि इतना बड़ा जो खरगोश है उसको सिर्फ चंद मिनटों में, चंद मिनटों में पूरा समाप्त कर सकते हैं, ठीक है, उसका अस्तित्व समाप्त कर देते हैं, उसका उपभोग कर देते हैं, वो होते हैं अपघटनकारी, ठीक है। तो ये आते हैं सूक्ष्म जीव। सबसे पहले उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटनकारी। उत्पादक की जब बात करें तो हरे पौधे होते हैं वो उपभोग उत्पादन में आते हैं। उपभोक्ता की जब बात करें जिनमें जंतु और मनुष्य आते हैं उपभोक्ता में, ठीक है, जो कि हरे पौधों को खाते हैं। नेक्स्ट जब बात करें अपघटनकारी, जो कि इससे भी आगे का प्रोसेस होता है, सूक्ष्म जीव उन्हें नष्ट करते हैं, ठीक है। अब ये जो डायग्राम है इसके आप थ्रू आप समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है साथियों, इसके थ्रू आप समझने की कोशिश करेगा। जैसे कि ये सौर ऊर्जा है, ठीक है, ये है वो सोलर एनर्जी है। सौर ऊर्जा जो है जब पृथ्वी पर आती है, ठीक है, जब पृथ्वी पर आती है सबसे पहले आर्द्र नमी, अपन बात करते हैं पेड़ पौधे से ही रिलेटेड लेते हैं। यहाँ से जो दाब है यहाँ से सीधे जाता है मनुष्य खाता है, मनुष्य जाता है वो थोड़ी एनर्जी इसकी थोड़ी, जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पे सौ परसेंट होती है, सौ परसेंट होती है, यहाँ पर जाएगी तो ये बन जाएगी सेवेंटी फाइव परसेंट, यहाँ जाएगी फिफ्टी परसेंट, यहाँ जाएगी तो फोर्टी परसेंट और फिर यहाँ थर्टी परसेंट में यहाँ निकलेगी, ठीक है। ये मैं अपने हिसाब से आपको परसेंटेज बता रहा हूँ क्योंकि इसकी वेंटेज इसमें कम होती है, ठीक है। तो सबसे पहले दाब, आर्द्रता, वायुमंडल, तापमान और फिर ये वायुमंडल में चली जाती है एनर्जी, ठीक है साथियों। तो ये होता है इसका प्रोसेस जो होता है वो इस तरह से होता है। तो साथियों आज जो हम आपके लिए लेकर आए थे Environment, ठीक है, Environment लेके जो आ रहे थे पर्यावरण, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, ठीक है साथियों। उम्मीद करता हूँ कि ये जो आपका वीडियो है, ये जो आपका वीडियो है आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ एक प्यारी सी कमेंट तो ज़रूर करिएगा जिससे हम मोटिवेट होते रहें और हम आपके लिए ऐसी ही क्लासें लाते रहे, ठीक है साथियों। और आपका जो YouTube channel Kiran online study है इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है साथियों, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जब भी हम ऐसे कोई वीडियो लेकर आए, ऐसी क्लास लेकर आए, सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक आए। इसके लिए आप बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, ठीक है, और उसे ऑल नोटिफिकेशन पर रख दीजिए। और साथियों नेक्स्ट वीडियो हम आपके लिए लेकर आएंगे जैव अवयव, ठीक है, जैव अवयव के बारे में आपको बताएंगे, ठीक है, जैव अवयव। तो तब तक के लिए thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है साथियों।